नाबाड की जो गतिविदिया रही हैं और उनका जो कृषी शेत्र के उपर प्रभाव रहा है तो सच्वुच अप्रे आप में अभूद पूर रहा है और पूरे विवस्ता के तरब से एक क्रिजिया इंजिंसी के गूप में कृषी शेत्र की बास्तविक्ता को पहचानना और उन्हें साधन उपलब्द करवाना और उस शेत्र की जो गबीर स्थिती है उसको सरकार और शासर को अवगट कराना इसमें नाबाज की एक बहुत बड़ी बोनिका रही है आज हम अगर देश का और देश की अर्फिवस्ता का बड़ा चित्र देखते हैं और उस परिस्तिती में ग्रामीन और क्रिशी शेत्र को देखते हैं तो इस शेत्र की चिंताए स्वभाविक लिए एक तरफ आज हमने पढ़ा कि भारत ने फ्रांस को ओवर्टेक कर लिया जीडीपी में और दुनिया की छटी सबसे बड़ी अर्श का बन गए और इसी गपी से हम पढ़ते गए तो शायद अग्ले वर्ष का जब डेटा आएगा तो हम शटे से पांचवे नंबर पर पहुंच जाएंगे ग्रेट बिल्टिन से भी अर्श को एक तरह भारत को हम मानते हैं और धुनिया मानती है कि विश्व की सबसे तेजी से बढ़ने वाली सब के बावियूद भी वेवसाय करना यहां पर सरल हो गया है लोग खूब डिवेश करते हैं